राजस्थान राज्यपत परिवहन निगम बिना टिकेट यात्रा निवारन एक्ट 1975 में जो अमेंडमेंट का प्रस्ताव है वह अविवेक पूर्ण एवं अन्याय पूर्ण है पैनल्टी का उद्देश कार करने की प्रवत्ती को रोकना है पैनल्टी कभी भी रेविन्यू का माध्यम नहीं हो सकता है आक्ट की धारा 6 उपधारा 2 में जो अमेंडमेंट है जिसके अकॉर्डिंग पैनल्टी जो है वो आइधर आपको 10 ताइम्स ओफ दे कॉस्स ओफ दे टिकेट पे करनी है या फिर 2000 रुपे करनी है तो मैं आपके माध्यम से कुछ प्रश्न रखना चाहूंगी पहला तो ये कि ये अमेंडमेंट लाने से पहले क्या कुछ बैग्राउंड चेक हुआ था क्या ये पता करा गया था कि पिछले वर्षों में कित्ती पैनल्टी कलेक्ट हुई है या फिर 2500 रुपे की जो पैनल्टी थी वो कितने लोगों को पकड़ा गया है वो पैनल्टी देते वे और कितने लोगों ने आक्चुली में उतने रुपे पे करे हैं तीन साल में जो रेवेन्यू लॉस हुआ है कितने लोग बिना टिकेट के ट्रैविल करे हैं और वो रेवेन्यू लॉस को कवर करने के लिए क्या ये पैनल्टी जारी कर रहे है बहुत सब जनों ने पूरी बाते रखी है तो मैं बहुत संक्षिप्त में अपनी बात रखना चाहूंगी कि जो रोडवेज है उसको हम रेलवेज से कमपैर नहीं कर सकते रेलवेज में बिना टिकेट के प्लाटफॉर्म में भी हम एंटर नहीं कर सकते लेकिन हमारे ग्रामीन छेत्रों में रोडवेज की जो बसे है वो कितने ऐसी जग़ पर रुकती है जहाँ पर पहले से टिकेट नहीं खरीच सकते क्यूंकि टिकेट विंडू अब तक नहीं होते तो उस केस में कंडेक्टर ही टिकेट देता है तो यह कैसे हम बता सकेंगे कि कंडेक्टर ने टिकेट पेनल्टी के रूप में काटा है कि actual में वो उसी जगह से चड़ा है इन सब बातों को ध्यान में रखकर एक बात मैं ये भी पूछना चाहूंगी कि इस penalty के जरे क्या हम corruption को और बढ़ावा नहीं दे रहे क्योंकि कोई भी इंसान 2000 रुपे देने से अच्छा की conductor को कुछ रुपे देगा तो ये एक सीधा सा है कोरोना के माध्यम में कोरोना के काल में जिस वज़े से लोगों को अल्रेडी इतनी परेशानिया हो रही है उसमें रोडवेज को चाहिए कि वो अपनी services बढ़ाएं मैं अगर मेरे शेत्र की बात करूँगी तो वहाँ पर मात्र कुंडिया एक धाम है जहां पर बहुत लोग अस्ति विसर्जन के लिए जाते है वहाँ तक भी रोडवेज की buses अभी तक नहीं पहुँच पाई है और बहुत सारी buses बंद है राजसमन रेलमगरा बेल्ट में ये डिपो जो है वो बंद के बराबर ही रहते हैं तो मैं मंत्री मौदे से ये निवेदन करना चाहूंगी कि एक तो bus services आप बढ़ाएं हमारे शेत्र में भी buses का थोड़ा सा आवक बढ़ाएं और जो management failure है जो conductor का duty है जो job है टिकेट काटना उस management failure को लोगों के उपर penalty के दौर रूप में ना लेकर आएं अंत में मैं बस यही कहना चाहूंगी आप सबसे मौदे जी कि मैं इस अविवेक पूर्ण एवं अन्याय पूर्ण संचोधन को वापस लेने की मांग करती हूं धन्यवाद मानिय स्री हमीर सिंग बायल